अब हम देखेंगे कि default parameters क्या होते हैं। ये कंसेप्ट हमारी फंक्शंस में आती है। तो default parameter समझने के लिए हम एक Function क्रिएट कर लेते हैं एडिशन का। इसके अंदर दो आर्गुमेंट्स पास कर देते हैं अपने ए एंड बी को, और फिर रिटर्न कर देंगे उनकी एडिशन। तो इस Function को जब हम क्रिएट करेंगे तो यहाँ पे हम जब उसके अंदर पैरामीटर्स भेजेंगे तो हमें एडिशन रिटर्न होके आ जाएगी। लेकिन अगर हमने एक ही पैरामीटर भेज दिया तो हमें नैन वैल्यू मिल जाएगी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ए को ही वैल्यू असाइन हुई, बी की वैल्यू अनडिफाइंड हो गई, इसलिए यहाँ पे आंसर हमें नैन आ गया। तो इसलिए हम default parameter असाइन कर सकते हैं अपने बी को। तो हम बी को इनिशियली एक वैल्यू दे सकते हैं, सपोज हमने 5 दे दी और फिर यहाँ पे हमने एक ही वैल्यू भेज दी, फिर भी उनकी एडिशन हो जाएगी क्योंकि हमें यहाँ पे बी की वैल्यू डिफॉल्ट दे दी है। और अगर हमने यहाँ पे दो वैल्यू भी भेज दिया एक साथ तो उनकी भी एडिशन हो जाएगी क्योंकि बी की वैल्यू 5 से चेंज होकर 6 हो जाएगी। पर अगर हमने ये बी की जगह ए को default parameter असाइन कर दिया और एक वैल्यू हमने भेज दी तो वापस से नैन आंसर आ जाएगा, क्योंकि ये क्या करेगा, अपनी ये 5 वैल्यू हमने पैरामीटर भेजी है वो यहाँ पे 4 चेंज होके 5 हो जाएगी और फिर ए को ही वैल्यू असाइन हुई, बी अनडिफाइंड नहीं रहेगा। इसलिए हम जब भी default parameter यूज करेंगे हमें लास्ट के जो अपने आर्गुमेंट्स होंगे उसको ही वैल्यू असाइन करनी होगी, नहीं तो हमें नैन आंसर मिल जाएगा। तो ये होती है अपनी default parameter की कंसेप्ट Function में।